भौतिक भूगोल, इसमें सबसे पहले आप लोग भूगोल के बारे में बात कर लीजिए। भूगोल वह शास्त्र है जिसके द्वारा पृथ्वी की आंतरिक और बाहरी अध्ययन हम लोग करते हैं। और भूगोल को आप लोग उस शास्त्र के रूप में भी देखते हैं जिसके द्वारा पृथ्वी के ऊपरी स्वरूप, उसके प्राकृतिक विभागों जैसे पहाड़ हो गया, महादेश हो गया, देश हो गया, नगर हो गया, नदी, समुद्र, झील, वन, इनका हम ज्ञान प्राप्त करते हैं। और पृथ्वी के बारे में अध्ययन करना ही भूगोल भी कहते हैं इसे भी। अपने अपने हिसाब से आप देखिए कई परिभाषाएं इसकी देखने को मिलेगी। पृथ्वी और उस पर रहने वाले जीवों और प्राकृतिक पर्यावरण के बीच जो पारस्परिक संबंध होते हैं ना, संबंधों का अध्ययन करने वाला विज्ञान भी भूगोल कहलाता है। भूगोल शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द जियो और ग्राफो से मिलकर हुई है। और जियो का मतलब होता है पृथ्वी और ग्राफो का मतलब होता है लिखना या वर्णन करना। और इस तरह से आप देखेंगे geography, geography का शाब्दिक परिभाषा होती है कि पृथ्वी और उसके ऊपर जो कुछ भी है इसके बारे में लिखना या वर्णन करना। और एक विषय के रूप में भूगोल का अर्थ गोल पृथ्वी भी होता है, तो ये भी याद रखिएगा। और अरस्तु ने अपनी पुस्तक में सबसे पहले बताया था पृथ्वी गोल है। और यूनानी व रोमन विद्वानों ने पृथ्वी को चपटा या तस्तरी नुमा माना, जबकि भारतीय साहित्य में इसे गोलाकार माना गया है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें, ठीक है। और भूगोल का पिता अगर जनक हम लोग बात करें तो भूगोल का पिता हैकेटियस को माना जाता है। और इनकी प्रसिद्ध पुस्तक जस्ट पीरियड्स और पृथ्वी अर्थात पृथ्वी का वर्णन, यह पुस्तक छठी शताब्दी के अंत में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। और भूगोल शब्द का सबसे पहला प्रयोगकर्ता एरेटोस्थेनीज था, ठीक है। और इसने अपनी इसकी पुस्तक थी जियोग्राफिया। तो इसे भी व्यवस्थित भूगोल का जनक अगर आपसे पूछे तो एरेटोस्थेनीज को माना जाता है, तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। आधुनिक भूगोल के जनक की बात करें तो अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को माना जाता है। और अध्ययन के लिए एक स्वतंत्र विषय के रूप में भूगोल को 19वीं शताब्दी में मान्यता मिली थी। और 20वीं शताब्दी के आरंभ में भूगोल मनुष्य और पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन के रूप में विकसित हुआ था। भारत में आर्यभट्ट ने भूगोल शब्द का प्रयोग किया था और इनकी पुस्तक सूर्य सिद्धांतिका, जिसके अंतर्गत भूगोल शब्द का प्रयोग किया गया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका के भूगोलवेत्ता रिचर्ड हॉट हॉटसन ने उन्नीस सौ उनसठ में भूगोल को परिभाषित करते हुए कहा था कि भूगोल पृथ्वी सतह की विविधता रूपी लक्षणों का शुद्ध, व्यवस्थित और तार्किक वर्णन और व्याख्या का अध्ययन है।
और एक ब्रिटिश भूगोलवेत्ता थे पीटर हैगेट, इन्होंने 1975 में भूगोल को पृथ्वी तल पर मानव वातावरण और प्रदेशों के स्थानिक और पारस्परिक संबंधों का अध्ययन बताया था। एक और स्ट्रेबो थे, इनके अनुसार भूगोल एक स्वतंत्र विषय है और जिसका उद्देश्य लोगों को इस विश्व का आकाशीय पिंड का स्थल, महासागर, जीव जंतुओं, वनस्पतियों, फलों, भूतराल की भूतरा धरातल के क्षेत्रों में देखी जाने वाली प्रत्येक वस्तु का ज्ञान प्राप्त कराना होता है। और कांट की अगर हम लोग बात माने तो इसने भूगोल भूतल का अध्ययन बताया। टॉलमी की बात माने तो ये भूगोल पृथ्वी के झलक को स्वर्ग में देखने वाला आभामय विज्ञान है। वारिनियस की बात माने तो इसने भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान बताया। एक महान दार्शनिक कांट था, इसने भूगोल वह विज्ञान है जिसमें पृथ्वी का उस भाग का अध्ययन किया जाता है जहां मानव निवास करता है। एक रीटर भी थे, इन्होंने भूगोल में पृथ्वी तल का अध्ययन किया जाता है जो मानव निवास होता है। हेटनर के अनुसार ये भूगोल एक क्षेत्रीय विज्ञान है जिसमें पृथ्वी तल के क्षेत्रों का अध्ययन और उसकी भिन्नताओं और स्थानिक संबंधों की पृष्ठभूमि में किया जाता है, इसके बारे में बात की है। और एक भौतिक भूगोल, भूगोल की दो शाखाएं होती हैं, एक तो आप देखते हैं भौतिक भूगोल और दूसरा आप देखते हैं मानव भूगोल। और भौतिक भूगोल में आप लोग वायुमंडल के बारे में पढ़ते हैं, जैवमंडल के बारे में पढ़ते हैं, स्थल मंडल के बारे में पढ़ते हैं, जल मंडल के बारे में पढ़ते हैं। और मानव भूगोल में आप देखते हैं कि मानव की उत्पत्ति के बारे में पढ़ते हैं, मानव के बारे में पढ़ते हैं, जो आप देखिए मानव की प्रजातियां हों, मानव की क्रियाकलाप हों, प्राकृतिक संबंध इनके क्या हैं, इनके बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, तो ये भी आप लोग पढ़ते हैं। और भौतिक भौतिक भूगोल की प्रमुख शाखाएं देखें तो भू आकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान, खगोल विज्ञान, जीव भूगोल, गणित भूगोल, मृदा भूगोल, वनस्पति भूगोल, पर्यावरण भूगोल, स्वास्थ्य चिकित्सा भूगोल, मानचित्र विज्ञान, पर्यटन विज्ञान, मानचित्र कला, इन सभी को आप लोग देखते हैं। ठीक है, अब आप लोगों के मन में एक और सवाल आ रहा होगा कि भौतिक भूगोल किसे कहते हैं। तो देखिए, भौतिक भूगोल भूगोल की ही एक शाखा है जिसमें पृथ्वी के भौतिक स्वरूप का अध्ययन किया जाता है और यह धरातल पर अलग-अलग जगह पाई जाने वाली भौतिक परिघटनाओं के वितरण की व्याख्या व अध्ययन भी करता है। और साथ ही भूविज्ञान, मौसम विज्ञान, जंतु विज्ञान, रसायन शास्त्र से भी जुड़ा हुआ है और इसकी कई उपशाखाएं होती हैं और जो विविध भौतिक परिघटनाओं की विवेचना करती हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे ये जो आपकी क्लासें कवर की जा रही हैं ये आपकी UPSC यानी कि सिविल सर्विस और आपकी स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और जब स्टेट PCS बोला जाता है ना तो इसमें आप देखिए सिविल सर्विस की तरह आपके राज्यों में भी PCS का एग्जाम होता है। चाहे आप लोग यूपी PCS की बात कर लीजिए, mppsc की बात कर लीजिए, बिहार PCS की बात कर लीजिए, छत्तीसगढ़ PCS की बात कर लीजिए, राजस्थान PCS की बात कर लीजिए, और आप में से कई लोगों का एक और सवाल रहता है, क्या ये क्लासें वनडे एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं? जैसे SSC, Bank, Railway, या आप देखते होंगे कि राज्यों में होते रहते हैं, आपकी शिक्षक भर्ती के लिए एग्जाम होता है, कांस्टेबल, कांस्टेबल के लिए, पुलिस के लिए, दरोगा के लिए, पटवारी के लिए, इस तरह के तमाम एग्जाम यहाँ भी होते हैं। तो आप लोगों ने अगर अपने जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो उसमें आप सभी जानते हैं कि इतिहास हो, भूगोल हो, संविधान हो या फिर अर्थव्यवस्था हो या विज्ञान हो, सभी से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस अच्छी खासी संख्या में पूछे जाते हैं। और इन क्लासों को तो आप देखिए, हम लोग इतने विस्तार से बात कर रहे हैं कि अगर आप लोग इन्हें पढ़ते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि इनसे बाहर कोई भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में जाने वाला है। जो भी क्वेश्चंस आएगा उनका आसानी से आप लोग जवाब दे पाएंगे, आंसर दे पाएंगे। तो इन्हें ज़रूर कवर करिएगा आप लोग। और देखिए, पहला प्रश्न पत्र है प्रीलिम्स का, चाहे आप देखिए स्टेट PCS का हो या सिविल सर्विस का हो। और इसमें आप देखे होंगे अभी तक हम लोगों ने आपका जो भारत का इतिहास है और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है, इसे विस्तार से कवर किया हुआ है। चाहे आप देखिए प्राचीन भारत का इतिहास हो, मध्यकालीन भारत का इतिहास हो, या फिर आप देखिए कि आधुनिक भारत का इतिहास हो। अब बात आती है भूगोल पर, और भूगोल में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे विश्व भूगोल पर। जो आप लोग भौतिक भूगोल पढ़ते हैं ना, भौतिक भूगोल पर हम लोग बात करेंगे। और इस पर बात करने से पहले आप लोगों को एक और जानकारी देनी है कि आप लोग कहाँ जाकर वो पुरानी क्लासें देखेंगे। तो आप लोग हमारे अपने चैनल पर जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ आप लोगों को प्लेलिस्ट सूची में जाना है। कहाँ जाना है? प्लेलिस्ट सूची में जाना है। और इसमें आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को देखिए बहुत सारा मटेरियल मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है। मुझे लगता है कि वनडे एग्जाम के लिए तो काफ़ी यह मटेरियल उपलब्ध है, और सिविल सर्विस के लिए, स्टेट PCS के लिए बिल्कुल मुफ्त है। और तो इसमें आप लोग UPSC and state PCS prelims special class के नाम से यहाँ आप लोगों को एक सूची, प्लेलिस्ट सूची मिल जाएगी और इसमें सभी क्लासें आपकी क्रम से डली हुई हैं। यहाँ जाकर आप लोग उन्हें देख लीजिएगा, उन्हें कवर करिएगा और आराम से निकल जाइएगा, ठीक है। और एक से दो बार आप लोग देखेंगे तो आपका बढ़िया कवर भी हो जाएगा। और वैसे आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT ज़रूर पढ़ें, उससे और भी मजबूत होगा आपका बेस और आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा देंगी और मुख्य परीक्षा में भी आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो इस प्लेलिस्ट सूची को आप लोग कवर कर सकते हैं। अब बात आती है कि भौतिक भूगोल, भूगोल में आने वाली जो क्लासें होंगी उसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या-क्या।
तो आप देखेंगे ये आपकी सूची है जो हमें आने वाले समय में कवर करना है, जिन्हें पढ़ना है। और इन क्लासों को भी हम लोग विस्तार से ही पढ़ेंगे, बहुत विस्तार से, छूटने वाला कुछ नहीं है। सबसे पहले हम लोग पहली क्लास में ब्रह्मांड के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर दूसरी क्लास में हम लोग सौरमंडल के बारे में पढ़ेंगे। फिर हम लोग पृथ्वी की जो गतियां होती हैं, जो आप देखते हैं कि जिसके कारण रात दिन होता है, इस सब पर विस्तार से बात करेंगे। फिर हम लोग अक्षांश, देशांत, देशांतर और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा और समय कटिबंध के बारे में पढ़ेंगे। और ये क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण भी रहेगी। जो अक्षांश देशांतर आप लोग पढ़ते रहते हैं ना, जो हमारी समय रेखा, समय तय होता है जहाँ से, उन सब के बारे में जानेंगे। अगली क्लास में हम लोग पृथ्वी की उत्पत्ति देखेंगे। फिर उसके बाद हम लोग पृथ्वी की आंतरिक जो संरचना है उस पर बात करेंगे। फिर हम लोग अंतर्जात और बहिर्जात बल है जो, इस पर बात करेंगे। हम लोग अगली क्लास में बलन पर बात करेंगे, उसके बाद भ्रंश पर बात करेंगे, अपक्षय पर बात करेंगे। फिर हम लोग प्लेट विवर्तिकी सिद्धांत पर बात करेंगे, ठीक है। और फिर हम लोग महाद्वीपीय विस्थापन पर बात करेंगे। फिर उसके बाद भूचुंबकत्व के मूल सिद्धांत हम लोग देखेंगे, ज्वालामुखी पढ़ेंगे हम लोग, भूकंप पढ़ेंगे हम लोग, पर्वत एवं पर्वत निर्माण पढ़ेंगे, मैदान पढ़ेंगे हम लोग, पठार भी देखेंगे हम लोग, और झीलों के बारे में भी पढ़ेंगे, चट्टानों के बारे में भी पढ़ेंगे, अपरदन की अभिकर्ता के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग मौसम और जलवायु, इस पर विस्तार से बात करेंगे हम लोग, मौसम जलवायु। फिर हम लोग वायुमंडल का संगठन जो है उस पर बात करेंगे, वायुमंडल की जो संरचना है उसे भी देखेंगे, सूर्यातप के बारे में जानेंगे, तापमान पर हम लोग बात करेंगे, और ऊष्मा का स्थानांतरण किस तरह से होता है उसे भी हम लोग देखेंगे। फिर उसके बाद हम लोग तापमान की विलोमता पर बात करेंगे, किसकी, तापमान की। उसके बाद वायुमंडलीय दाब पर बात करेंगे हम लोग। उसके बाद पवनें देखेंगे, वायु का परिसंचरण भी देखेंगे, वायुमंडलीय आर्द्रता भी देखेंगे, बादल भी देखेंगे। फिर हम लोग वर्षण और वर्षण के सिद्धांत क्या है उन्हें भी जानेंगे, जेट प्रवाह पर भी बात करेंगे, वाताग्र पर भी बात करेंगे, वायुमंडलीय विक्षोभ चक्रवात पर बात करेंगे, पित्ती चक्रवात पर भी हम लोग बात करेंगे, जलवायु के देश भी देखेंगे, महासागर भी देखेंगे, महासागरीय तली के उच्चावच को भी देखेंगे, महासागरीय घनत्व को भी देखेंगे, महासागरीय तापमान पर भी बात करेंगे, महासागरीय लवणता पर भी बात करेंगे, ज्वार भाटा पर भी बात करेंगे, महासागरीय निक्षेप पर भी बात करेंगे, महासागरीय तरंगें और धाराएं भी देखेंगे हम लोग।
और उसके बाद प्र-, प्रवाल और प्रवाल भित्तियों के बारे में पढ़ेंगे। सागरीय जो संसाधन है इन्हें भी हम लोग देखेंगे। जीवमंडल के संगठक, संगठक के बारे में जानेंगे और जीवोम के बारे में जानेंगे, मृदा के बारे में, मिट्टी के बारे में भी हम लोग जानेंगे। तो हमें आने वाली क्लासों में इतने चैप्टर एक तरह से कवर करना है। क्या करना है? कवर करना है। और बहुत ही छोटे-छोटे चैप्टर हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन आप लोगों को बड़े आसानी से, बड़े अच्छे तरीके से इन्हें कवर करना है, ध्यान रखकर। और एक काम और करिएगा, जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोग, उसका सिलेबस अपने पास रखा करिएगा और पुराने क्वेश्चंस पेपर कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखा करिएगा, उनका मूल्यांकन किया करिएगा। अगर आप लोग इस तरह का काम करते हैं तो आप देखिए कि आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और इससे क्या रहता है कि हमें मालूम रहता है कि कहाँ से किस तरह का क्वेश्चंस पूछा जा रहा है, कैसा क्वेश्चंस पूछा जा रहा है, कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं, कहाँ हमें ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, कहाँ हमें कम ध्यान देने की ज़रूरत है। और यही स्मार्ट गिरी होती है। तो चलिए आप लोग, हम लोग पहली क्लास में मिलेंगे और पहली क्लास में हम लोग ब्रह्मांड के बारे में बात करेंगे।